So our today's topic is banking. तो BANKING है क्या? हम क्या करते हैं BANKING के लिए? The business of receiving, safeguarding and lending of money is called banking. तो इंट्रोडक्शन मैंने क्या लिखा है, डेफिनेशन लिखी है BANKING की। The business of receiving, safeguarding and lending of money is called banking. So basically हम क्या करते हैं, हमारे पास जो अपने स्पेयर कुछ मनी होते हैं वो हम क्या करते हैं, बैंक में डिपॉजिट करते हैं, ठीक है। एंड then bank क्या करता है, उसे हमसे रिसीव करता है, ठीक है। हम ये बैंक में डिपॉजिट इसलिए करते हैं ये पैसे ताकि हमारे ये पैसे रिस्क ऑफ लूजिंग और थेफ्ट से बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं, ये पैसे बैंक में डिपॉजिट करते हैं। और बैंक क्या करता है, हमें इसके बदले में जो हम पैसे डिपॉजिट करते हैं हमें वो अमाउंट तो मिलती है, साथ में कुछ ना कुछ इंटरेस्ट देता है, ठीक है। उसके बाद सबसे तो इसलिए मैंने लिखा है the business of receiving. Receiving कैसे, वो हमसे क्या करता है, पैसे कुछ रिसीव करता है। हम अपनी, अपनी विश से उनको उनके बैंक की स्कीम्स के अकॉर्डिंग अपने पैसे क्या करते हैं, उसे उनको डिपॉजिट करते हैं। तो मैंने बताया कि हम करते क्यों हैं, ताकि हमारे पैसे सेफ रहें। तो बैंक हमें क्या प्रोवाइड करता है, सेफ गार्डनिंग करता है हमारे पैसों की। एंड then एक और काम क्या करता है बैंक, वो lending of money. Lending of money में हम क्या करते हैं, हमसे पैसे वो डिपॉजिट लेके, डिपॉजिट जो हम पैसे देते हैं वो हमारे डिपॉजिट करके अपने पास वो उन पैसों को लेंड करते हैं एट अ हाई रेट। ये पैसे चाहिए किसके होते हैं, किसी को अपना, सपोज किसी को अपना बिजनेस एक्सपेंड करना है या किसी पढ़े लिखे इंसान ने अपना क्या करना है, कुछ नया बिजनेस शुरू करना है, तो ये पैसे किन लोगों के पास जाते हैं, तो कहाँ से आते हैं वो पैसे, लेंड करते हैं वो उस मनी को एट अ हायर रेट्स। मतलब बेसिकली जो लेंडिंग, लेंडिंग का रेट होता है और जो हमारा उन्हें डिपॉजिट करने का रेट होता है वो क्या होता है, बेसिकली डिफरेंस होता है। जब हम उनसे वो डिपॉजिट करते हैं ये पैसे तो वो उसका रेट क्या होता है, थोड़ा लो होता है as compare to the lending of money, ठीक है। सो इसके अलावा एक और काम भी करता है बैंक, वो क्या करता है, प्रोवाइड करता है other useful service to the society. Like अब हमारी क्या है, सैलरी अकाउंट्स, आपने सुना होगा, हम हमारे सबकी सैलरीज जो होती हैं वो बैंक अकाउंट में आती हैं। तो बैंक हमें एक और फैसिलिटी दे-, देता है to provide the transferring money from one place to another. जैसे कि बड़ी सिटीज़ में क्या होता है, हमें अपने बच्चों की स्कूल फीस डिपॉजिट करनी है, different types of bill pay करने हैं, गवर्नमेंट लोन कर देने हैं या इनकम टैक्स। ये क्या कर सकते हैं, हम सीधा बैंक से क्या कर सकते हैं, डिपॉजिट कर सक-, दे सकते हैं उन्हें।
सो इसी तरीके से बैंक हमें क्या कहता है, यूजफुल यूजफुल सर्विसेज भी प्रोवाइड करता है, ठीक है। सो now next next हम बात करेंगे, there are many types of account like saving accounts, regular saving accounts, current accounts, recurring deposit account, fixed deposit account and NRI account, ठीक है। तो क्या कई तरीके से अकाउंट, कई तरीके से हमें बैंक क्या करता है, कुछ टाइप की हमें स्कीम्स प्रोवाइड करता है, ठीक है। उस स्कीम्स के अकॉर्डिंग ही हम क्या करते हैं, अपने कोई भी इन सब में से अकाउंट ले लेते हैं हम लोग एज पर our requirement, ठीक है। जो हमें सबसे अच्छा लगता है वही हम इसमें अपना पैसा क्या करते हैं, उसमें इन्वेस्ट कर देते हैं, ठीक है। नाउ हम जो इसमें सबसे ज़्यादा बात करेंगे वो हम करेंगे आरडी अकाउंट्स की, जो most useful RD accounts. RD accounts means हमने जो बात की थी कि there are so many types of saving accounts, तो इसमें से एक सेविंग अकाउंट किसका है, रेकरिंग डिपॉजिट अकाउंट। तो आरडी अकाउंट्स हम क्या होते हैं हमारे, बेसिकली रेकरिंग डिपॉजिट अकाउंट होते हैं, ठीक है। तो ये क्या होते हैं अकाउंट्स, हम इसके बारे में ज़्यादा बात करेंगे क्योंकि हमारा जो पूरा चैप्टर है वो इसी के ऊपर बेस्ड है। तो रेकरिंग डिपॉजिट अकाउंट में हम लोग क्या करते हैं, हमें बैंक क्या देता है, कुछ स्कीम देता है कुछ टाइम के लिए, जिसका टाइम पीरियड क्या होता है, three months to ten year, ठीक है। हम क्या करते हैं, कोई स्कीम ले लेते हैं बैंक से जिसकी टाइम कहाँ, कब से कहाँ तक वेरी करता है, वो three months to ten year की कोई स्कीम होती है, जिसमें हमने क्या करना होता है, मंथली पीरियड, जिसका टाइम पीरियड क्या होता है, मंथली हमें क्या करनी होती है, कुछ फिक्स अमाउंट क्या होती है अपने बैंक में डिपॉजिट करनी होती है for a particular period time, ठीक है। This time vary from three months to ten year, इसमें से हम कोई भी टाइम ले सकते हैं, minimum three months maximum ten years का ये टाइम होता है। इसमें हमने क्या करना होता है, बैंक वालों को एक पर्टिकुलर स्कीम, वो स्कीम हम अपने अकॉर्डिंग चूज़ करते हैं कि हमने कितनी अमाउंट डिपॉजिट करनी है, ठीक है, और कितने टाइम के लिए ये स्कीम लेनी है। जब हमारी ये स्कीम एक्सपायर हो जाती है, that at the time of expiry वो क्या करते हैं, हमें कुछ अमाउंट देते हैं जिसे हम क्या बोलते हैं, मैच्योरिटी वैल्यू और sometime it's called lump sum amount. तो at the expiry of this scheme हमें क्या होती है, कुछ मनी प्रोवाइड किए जाते हैं, वो क्या होती है, मैच्योरिटी, जिसे हम क्या बोलते हैं, मैच्योरिटी वैल्यू और lump sum amount. Lump sum amount means कि हमें जितना हमने सम डिपॉजिट किया था वो तो मिलेगा ही, विद सम इंटरेस्ट, कुछ उस पर इंटरेस्ट भी हमें क्या मिलेगा, हमें उसके ऊपर कुछ इंटरेस्ट मिलेगा। That is जो हमारा सम डिपॉजिट किया उसके ऊपर कुछ इंटरेस्ट लग के हमें क्या होता है, कुछ ज़्यादा अमाउंट क्या होती है, जितनी हमने डिपॉजिट की होती है होती है उससे कुछ ज़्यादा अमाउंट हमें at the expiry of scheme मिलती है। ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो कौन डिसाइड करता है, आरबीआई। ठीक है, ये हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या करता है, इस पे इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट फिक्स करता है। और ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट इंटरेस्ट है टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है। ठीक है, now next is we have to compute. अब ये जो मैच्योरिटी वैल्यू है ये हम कैसे निकालेंगे, तो हमने अभी बात की जो मैच्योरिटी वैल्यू होती है वो किसके इक्वल होती है, sum deposited sum deposited plus interest. तो सम डिपॉजिटेड, हमने सम क्या लेते हैं, अगर हमारे पास क्या हो, P as a monthly instalment हो, ठीक है, N is equal to number of months हैं and there is some rate of interest and R denotes the rate of interest, which means P is a monthly installment, N number of months, कितने मंथ्स के लिए हमने ये स्कीम ली है, and the rate of interest. तो जो सम डिपॉजिटेड है, सपोज हमने क्या किया, कुछ हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ पे किए, तो मैंने वन ईयर के लिए ये स्कीम ली, तो मैं क्या करूँगी, आ, मैंने साल में कितना पैसा डिपॉजिट किया, कैसे निकालेंगे हम लोग, नंबर ऑफ मंथ्स को जितनी हमने मंथली पैसे डिपॉजिट किए हैं उसके साथ क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई। तो that is अगर मैंने हंड्रेड रुपीज़ दिए हैं तो मेरे पास एक मंथ में मैंने उनको कितने पैसे दिए हैं, ट्वेल्व हंड्रेड। तो इसी तरह सम डिपॉजिटेड अगर हमने पी रुपीज़ दिए हैं, पी मंथली इंस्टॉलमेंट थी और नंबर ऑफ मंथ्स कितने थे हमारे पास, एन, तो ये हमारी वैल्यू होगी P into N plus interest निकालने का हमारे पास फॉर्मूला होता है पी इंटू एन, ये हमें याद रखना है, N plus one upon two into twelve into R upon hundred. तो इससे क्या आ जाएगी, हमारी मैच्योरिटी वैल्यू आ जाएगी।
ठीक है, तो maturity value is equal to sum deposited plus interest. और इसको हम निकालने के लिए क्या करेंगे, जितनी मंथली इंस्टॉलमेंट है उसको नंबर ऑफ मंथ्स से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हमारा सम डिपॉजिटेड आ जाएगा, प्लस जो इस पे इंटरेस्ट लेके आया वो हमें क्या मिलेगा as a maturity value. At the expiry of the scheme हमें क्या मिलेगा, maturity value. Now moving to our problem related to banking. Problem based on banking. तो हमें किस टाइप के इसमें क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे ये हम देखते हैं। अब हमारे पास क्वेश्चन है, Mohan deposited rupees eighty per month. मतलब मोहन ने क्या किया, रुपीज एट्टी पर मंथ क्या किया, डिपॉजिट किया उसने अब ये पैसे अपने आरडी अकाउंट में फॉर सिक्स इयर्स। कितने टाइम के लिए, सिक्स इयर्स के लिए। Find the amount payable to him on maturity, on maturity if the rate of interest is six percent per annum. अब हमारे पास क्या है, हमारे पास प्रिंसिपल कितना है एट्टी, क्योंकि वो पर मंथ की अपनी जो दे रहा है प्रिंसिपल उसे दे डिपॉजिट कर रहा है बैंक को, वो कितना है रुपीज एट्टी। कितने टाइम के लिए, सिक्स इयर्स के लिए। सिक्स इयर्स को, को हमने किसमें कन्वर्ट करेंगे, मंथ्स में। तो six into twelve seventy two. Find the amount payable to him on maturity. हमने इसकी क्या निकालनी है, मैच्योरिटी वैल्यू। जब उसकी ये स्कीम खत्म होएगी तो उसे उसकी कितनी मैच्योरिटी वैल्यू मिलेगी, कितनी उसे मैच्योरिटी प्राइस, मतलब at the time of maturity उसे कितना सम मिलेगा, उसे हमने निकालना है। If the rate of interest is six percent per annum. तो अब हम लिख लेते हैं हमारे पास जो जो दिया हुआ है। P is equal to principal कितना हमारे पास एट्टी, ठीक है, और हमारे पास टाइम कितना है six years, which is equal to six into twelve months, which means seventy two months, ठीक है। उसके बाद क्या है, rate of interest. Rate of interest कितना है, सिक्स परसेंट, ठीक है। ये हमारे पास जो है एन की वैल्यू, ये हमारे पास किसकी होगी, आर की वैल्यू। अब हमने निकालना क्या है, मैच्योरिटी वैल्यू। तो हमारी मैच्योरिटी वैल्यू कितनी होएगी, sum deposited into number of months. तो ये हमारे पास हम अपना फॉर्मूला लिख लेते हैं, P into N plus P into N into N plus one upon two into twelve into R upon hundred, ठीक है।
पी प्रिंसिपल कितना हमारा एट्टी इंटू एन कितना हमारा seventy two plus eighty into N seventy two, seventy two plus one seventy three point two into twelve into rate हमारा कितना है सिक्स अपॉन हंड्रेड। ठीक है, हम क्या करेंगे, ठीक है, अब हम इसे सॉल्व कैसे करेंगे, इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास आ जाएगा फाइव सेवन सिक्स ज़ीरो। ठीक है, ज़ीरो के साथ ज़ीरो कट कर दो, टू वन ज़ा टू, फोर टू ज़ा एट, फोर वन ज़ा फोर, थ्री। ठीक है, अब इसको सॉल्व करके आपके पास जो वैल्यू आएगी वो आएगी rupees one zero five one point two zero. ठीक है, इन दोनों को आप ऐड कर दो तो आपके पास मैच्योरिटी वैल्यू बन जाएगी six thousand eight hundred and eleven point twenty पैसे। ठीक है, तो मैच्योरिटी वैल्यू निकालने के लिए हमें पता था कि उसने ये रुपीज़ एट्टी पर मंथ उसने पे किए हैं अपने आरडी अकाउंट में। कितने टाइम के लिए, सिक्स इयर्स के लिए। हमने याद रखना है कि ईयर्स में हमने टाइम नहीं लेना, टाइम किस में लेना हमने मंथ्स में। Find the amount payable at the time of him on maturity. हमने मैच्योरिटी वैल्यू यहाँ पे हमने फाइंड करनी थी और हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दिया गया था, सिक्स परसेंट। तो हमारा पी कितना हो गया, एट्टी रुपीज़ एट्टी। ठीक है, उसके बाद टाइम कितना है, सिक्स इयर्स। तो मैंने बताया था कि सिक्स इयर्स को हमने कन्वर्ट करने किसमें लिखना है, मंथ्स में। तो one month is equal, one year is equal to twelve months. Twelve months को हमने क्या किया, सिक्स इयर्स के साथ मल्टीप्लाई किया तो ये कितना आ गया, seventy two months. Rate of interest कितना है, सिक्स परसेंट। ठीक है, बाद में हमने क्या किया, मैच्योरिटी वैल्यू का फॉर्मूला लगा दिया, इसको सॉल्व कर लिया सारी वैल्यूज डालते के, तो हमारे पास मैच्योरिटी वैल्यू कितनी आ गई। Our next question is, Mister R K Nair gets rupees six thousand four hundred and fifty five at the end of one year. मतलब मिस्टर आर के नायर को कितने पैसे मिल रहे हैं, six thousand four hundred and fifty five. अब ये पैसे क्या हैं, उसे मिल रहे हैं, वो डिपॉजिट नहीं कर रहा, वो उसे मिल रहे हैं at the end of one year at the rate of four percent per annum.
In a RD account, किसमें की कौन से अकाउंट में, आरडी अकाउंट में। फाइंड द मंथली इंस्टॉलमेंट। हमने फाइंड क्या करना है कि इसकी मंथली इंस्टॉलमेंट कितनी थी, वो कितने पैसे पे करता था मंथली, जो उसे क्या मिला, ये इतने पैसे एज अ मैच्योरिटी वैल्यू मिली। ठीक है, तो अब हमारे पास क्या है, मैच्योरिटी वैल्यू 6455 रुपीस। ठीक है, रेट कितना हमारे पास उस वैल्यू पे, उसे रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना था, 14%। टाइम कितना है, 1 ईयर। 1 ईयर मीन्स 12 मंथ्स। ठीक है, so we have to find the principal. तो हम मान के चलेंगे let P be the principal, या फिर हम कह सकते हैं उसकी मंथली इंस्टॉलमेंट। ठीक है, जैसे कि हमें पता है जो मैच्योरिटी वैल्यू है वो किसके इक्वल होती है, sum deposited that is number of months into principal of 1 month plus P into N into N plus 1 upon 2 into 12 into R upon 100। तो मैच्योरिटी वैल्यू हमारे पास कितनी थी, 6455। प्रिंसिपल हमने फाइंड करना है, इसको एज इट इज रहने देते हैं। एन कितना था हमारा, हमें दिया गया था 1 year that is 12 months plus P as it is 12 into 12 plus 1 13 upon 2 into 12 into rate of interest कितना था हमारे पास, 14%। ठीक है, solving this will become rupees 66,455 is equals to 12p plus, ये सबको जब सॉल्व करोगे तो आपके पास बन जाएगा 0.91 into P. So adding these two values, this becomes 12p plus 0.9 which is equal to 12.91.
rupees six thousand four hundred and fifty five. आप इसको जब डिवाइड करोगे six thousand four hundred and fifty five upon twelve point nine one, then our principal will equals to rupees 500. That is his monthly installment is rupees 500. ठीक है, moving to the next question. The next question is Ahmed has a RD account in a bank. He deposited rupees 2500 per month for 2 years. If he gets rupees 66,250 at the time of maturity, find the interest paid by the bank. So next step में हमने क्या करना है, इंटरेस्ट निकालना है। हमें क्या कहा गया है क्वेश्चन में, अहमद के पास क्या है, एक रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट है किसी बैंक में। उसने क्या किया, डिपॉजिट किए rupees twenty five hundred per month for two years. दो साल के लिए उसने क्या किया, per month rupees twenty five hundred pay किए। If he gets rupees sixty six thousand two hundred and fifty, that is उसे मैच्योर होने पर, that is उसकी स्कीम एक्सपायर होने पर उसे कितने पैसे मिले, sixty six thousand two hundred and fifty at the time of maturity. Then find the interest paid by the bank and the rate of interest. So first of all हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो हमें दिया गया है वो सब चीज़ें लिख लेंगे। हमारे पास क्या दिया गया है, वो बैंक में कितने पैसे डिपॉजिट कर रहा है, twenty five hundred per month, that is हमारा प्रिंसिपल कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। ठीक है, उसके बाद टाइम कितना है, two years, which is equals to twenty four months. ठीक है, मैच्योरिटी वैल्यू कितनी है हमारे पास, sixty six thousand two hundred and fifty rupees. Rate of interest हमने फाइंड करना है। ठीक है, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमने फाइंड करना है एंड और क्या फाइंड करना हमने, interest. So in the first part हमें पता है कि जो मैच्योरिटी वैल्यू है वो किसके इक्वल है, sum deposit into number of months plus interest. That is हमारे पास जो इंटरेस्ट है वो किसके इक्वल है, maturity value minus sum deposited. जो मैच्योरिटी वैल्यू थी हमारे पास वो कितनी थी, sixty six thousand two hundred and fifty rupees minus हमारे पास सम डिपॉजिटेड कितना था, twenty five hundred into twenty four. जब हमने इसको सॉल्व किया तो हमारे पास आ गया sixty six thousand two hundred and fifty minus ये हमारा हो जाएगा सिक्सटी थाउजेंड। तो हमारा इंटरेस्ट कितना आ गया हमारे पास six thousand two hundred and fifty rupees. ठीक है, तो हमने जब इंटरेस्ट निकालना है तो हमें पता है कि मैच्योरिटी वैल्यू में से अगर हम सम डिपॉजिटेड जितना हमने सम दिया है उसको माइनस कर दिए कर दें तो हमारे पास क्या आ जाता है इंटरेस्ट। तो interest is equal to maturity value minus sum deposited. Maturity value हमें गिवन थी, सम डिपॉजिटेड हमारा इतना था, हमने क्या किया मैच्योरिटी वैल्यू में से हमारी सम डिपॉजिटेड को हमने माइनस कर दिया तो हमारे पास कितनी वैल्यू आ गई इंटरेस्ट की six thousand two hundred and fifty. Now the in the next part in the next part हमने क्या फाइंड करना है रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट के लिए हमारे पास इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है P into N into N plus one upon two into twelve into R upon hundred. ठीक है, तो प्रिंसिपल कितना था हमारे पास ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, टाइम कितना था हमारे पास twenty four months, twenty four plus one twenty five upon two into twelve. Rate of interest हमारे पास कितना है हमने गिवन नहीं है, हमने फाइंड करना है, तो इसे हमें rate of interest as it is. Interest हमने ऊपर वाले पार्ट में निकाला था, ये कितना है six thousand two hundred and fifty rupees. ठीक है, जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा six thousand two hundred and fifty upon twenty five into twenty five is equal to R, which implies जो आर है वो हमारा किसके इक्वल आ जाएगा। ठीक है, तो हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो गया टेन परसेंट। तो ये आपको देखना पड़ेगा आपने किस टाइम पे कौन, कौन सा फॉर्मूला लेना है। अगर हमें मैच्योरिटी वैल्यू की इसमें नहीं नीड, हम सिर्फ इंटरेस्ट ही के साथ इसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, ये आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग वैल्यूज़ लेनी पड़ेगी। कुछ नहीं किया इसमें, हमने सिर्फ इंटरेस्ट निकाला, उसमें सारी वैल्यूज़ डाली, जो थी वैल्यूज़ हमने डाल दी, जो अननोन वैल्यू थी उसे एज it is रहने दिया, और आफ्टर सॉल्विंग हमारे पास रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ गया टेन परसेंट।
So next question is, someone has a RD account in Union Bank of India and deposited rupees 600 per month. If the maturity value of this account was rupees 24,930 rupees and the rate of interest is equal to 10%, find the time in years for which the account was held. तो हमने फाइंड क्या करना है अपना आरडी अकाउंट में कि हमारा कितने टाइम से ये अकाउंट चल रहा था कि हमें जब इसकी मैच्योरिटी वैल्यू कितनी मिली, हमें at the time of maturity हमें वैल्यू कितनी मिली 24,930 और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना मिला 10%। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, let the account, let the account be held for N months. ठीक है, let the account be held for N months. Since जो P था हमारे पास वो कितना था, रुपीज 600 एंड रेट कितना था हमारे पास 10%। ठीक है, तो हमने क्या किया, मैच्योरिटी वैल्यू निकालने के लिए हमें मैच्योरिटी वैल्यू गिवन थी तो हमें मैच्योरिटी वैल्यू का यहाँ पे फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। जो मैच्योरिटी वैल्यू है वो किसके इक्वल होएगी हमारे पास, sum deposited that is P into N plus interest. तो सम डिपॉजिटेड इंटरेस्ट का फॉर्मूला हमारे पास होता है P into N into N plus one two into twelve into R upon hundred. ठीक है, तो हमारे पास सम कितना उसने डिपॉजिट किया था 600। हमें एन क्या मान रखा है हमने, टाइम कि कितने मंथ्स के लिए उसने ये अकाउंट ओपन किया था। मैच्योरिटी वैल्यू उसकी कितनी है 24,930 रुपीस। ठीक है, plus P into N into N plus one. तो हमारे पास पी की वैल्यू 600 अगेन, एन की वैल्यू हम एज it is रहने देंगे क्योंकि हमने इसकी वैल्यू निकालनी है, two into twelve into R upon hundred. अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे इंटरेस्ट की वैल्यू अभी नहीं डाली है।
Two into two rate हमारा कितना है? वन हंड्रेड तो हमारा यहाँ पे जो टू था वो इसके साथ कट के, तो हमारा जो टू था वो किसके साथ कट गया? यहाँ फाइव के साथ। हंड्रेड ये पहले ही कट चुका था, सॉरी मैंने एक बार दोबारा लिख दिया। Six hundred n plus five n n plus one upon two, two four nine three zero. अब हम क्या लेंगे इसका एलसीएम, तो इसका एलसीएम लेने के लिए ये क्या हो जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड एन, जब टू इसका एलसीएम लेंगे और अंदर क्या बन गया five n square plus five n. तो नेक्स्ट स्टेप में ये इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये वैल्यू बन जाएगी forty nine thousand eight hundred and sixty which is equal to, ये लाइक टर्म्स को हम ऐड कर देते हैं तो ये बन जाएगा twelve hundred and five n. अब इन सब में से क्या है, हमें अगर डिविजिबिलिटी टेस्ट देखें तो इसके पास ज़ीरो है और फाइव है, तो that is they all the terms are multiples of five. तो हम इसको काट के लिख देंगे नाइन नाइन सेवन टू, जब हमने फाइव कॉमन निकाला, plus two forty one n, ठीक है। So in the next question, next line हम क्या करेंगे, इसको रिड्यूस कर लेंगे इक्वेशन को, n square plus two forty one n minus nine nine seven two. तो जब हम इसके फैक्टर्स बनाएंगे तो हमारे फैक्टर्स बनेंगे इसके two seventy seven n minus thirty six n. After solving हमारे पास दो फैक्टर्स बन जाएंगे, n thirty six n plus two seventy seven. तो एन की हमारे पास दो वैल्यूज आ जाएंगी, एक एन की वैल्यू थर्टी सिक्स और एक एन की value minus two seventy seven. तो this value is rejected because negative value months को हम कभी भी मंथ्स को नेगेटिव नहीं ले सकते। तो एन की value thirty six which implies three years, that is जो अकाउंट उसका ओपन था वो कब से था, थ्री ईयर्स से ओपन था। तो बेसिकली जो हमारे पास क्वेश्चन में दिया गया था, जो हमारे पास पी की वैल्यू कितनी थी सिक्स हंड्रेड, रेट कितना था टेन परसेंट, हमारे पास क्या था इसमें मैच्योरिटी वैल्यू गिवन थी, तो मैंने मैच्योरिटी वैल्यू को यहाँ पे फॉर्मूला लगाया प्लस इंटरेस्ट का। तो मैच्योरिटी वैल्यू हमारे पास कितनी होगी twenty four thousand nine hundred and thirty into is equal to six hundred and twenty, because हमारे पास प्रिंसिपल की वैल्यू सिक्स हंड्रेड थी, ठीक है।
Plus P into N into N plus one upon two into twelve into R upon hundred. जब हमने इसको सॉल्व किया तो हमारे पास जो इक्वेशन थी इसमें रिड्यूस कर गई, ठीक है। आफ्टर this solve करने के लिए हमने क्या किया, यहाँ पे टू का एलसीएम ले लिया, ये वैल्यू इधर जाके मल्टीप्लाई होगी और टू सिक्स हंड्रेड के साथ भी मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये हमारे पास इक्वेशन रिड्यूस होके इस फॉर्म में बन गई। जब मैंने देखा इसको ऑल सिंपल करने के लिए मैंने सारे इक्वेशन में से फाइव कॉमन निकाल दिया। फाइव कॉमन निकाल के ये इक्वेशन मेरी किसमें कन्वर्ट हो गई, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में। आप किसी भी मेथड से इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो ये जब हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन में इसको सॉल्व किया तो हमारे पास दो फैक्टर्स बन गए, टू सेवेंटी सेवन और थर्टी सिक्स। आफ्टर सॉल्विंग एन की हमारे पास दो वैल्यूज आ गई, N is equal to thirty six और N is equal to minus two seventy seven. तो एन की वैल्यू थर्टी सिक्स, दूसरी वैल्यू क्या होगी, reject because time can't be negative, N is equal to thirty six. और उसने कहा था हमने वैल्यू किसमें बतानी है, ईयर्स में। ये इस बात का ध्यान रखना कि ईयर्स में निकालने के लिए हमने जो मंथ्स हैं उसको कन्वर्ट करना है किसमें, ईयर्स में। तो ये कितना हो गया, थ्री ईयर्स। तो thirty six month is equal to three years. तो ये हमारा इसका लास्ट प्रॉब्लम थी। हमने फर्स्ट प्रॉब्लम में सिंपल मैच्योरिटी वैल्यू निकाली थी, सेकंड में हमने मंथली इंस्टॉलमेंट के बारे में डिस्कस किया था, और थर्ड क्वेश्चन में हमने क्या किया, इंटरेस्ट और रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाला था, एंड द लास्ट क्वेश्चन में हमने टाइम निकाला। तो बेसिकली आप देख रहे हो कि सब में क्या है, घूम फिर के एक ही फॉर्मूला लग रहा है। तो इसको आपने ध्यान से पहले क्वेश्चन पढ़ना है, हमने अब कहाँ पे अकेला इंटरेस्ट लेना है, कहाँ पे मैच्योरिटी वैल्यू लेनी है, उस चीज़ को आपने ध्यान रखना है और उसके अकॉर्डिंग आपने अपने क्वेश्चन को सॉल्व करना है।